डिजिटल इंडिया ने देश में जो सामर से पैदा किया है उसने कोरोना वैस्ट्रिक महामारी से मुकाबला करने में भारत की बहुत मदद की है अब कल्पना कर सकते हैं कि अगर डिजिटल इंडिया अभ्यान नहीं होता तो सो साल में आई यह सबसे बड़े संकट के समय देश में हम क्या कर पाते हैं हमने देश की करोड़ों महलाओं किसानों मजदूरों उनके बैंक अकाउंट में एक क्लिक करके हजानों करोड़ की उनके पहुचा दिये उनको जीने की कोई तकलीव नहीं हो देशन वन राशनकार के मदद से हमने असी करोड़ चे अधिक देश वाजयों को मुप्त राशन सुनिशित किया यह टेक्नोजी की कमाल है हमने दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे एफिशेंट कोवीड वैक्सिनेशन और कोवीड रिली प्रोग्रेम चलाया आरोग्य सेतू और कोवीन यह ऐसे प्रेटफॉर्म है जो उसके माध्यम से अब तक करीब करीब 200 करोड़ वैक्सिन डोज उसका पूरा रेकॉर्ड उपलब्त है कौन रह गया कहां रह गया उसकी जानकारी उसके माध्यम से प्राप्त होती है और हम टार्गेटेड वैक्ति वैक्सिनेशन का का मैं को दुनिया में आज भी चर्चा है पिए कि वैक्सिन सरटिपिकेट कैसे ले ला कई दीन निकल जाते हैं हिंदूस्तान में वह बैक्सिन लगाकर के बाहर निकलता है उसके मोबाइल पर सज़िपकेट मौजूद होता है कि दुनिया कोविन के द्वारा वेक्चिनेशन का डीटेल स्रेटिफिकेट की जानकारी की चर्चा कर रहा है हिंदुस्तान में कुछ लोग उनका कांटा इसी बात पर अटक गया जिस पर मोदी की फोटू कर रहा है इस तना बड़ा खाब उनका धुबाग वही अटक गया